इस चैप्टर में हम ज्योमेट्री ऑब्जेक्ट को ट्रांसफॉर्म करना सीखते हैं। सबसे पहले पॉलीगॉन प्रिमिटिव्स के मदद से यहाँ पे एक कोन क्रिएट करते हैं। इसे ऊपर की तरफ मूव करते हैं। अभी इनपुट चैनल के मदद से यहाँ पे कोन के प्रॉपर्टीज कुछ चेंज करते हैं। जैसे मैं सब डिवीजन हाइट यहाँ पे इंक्रीज कर रहा हूँ और मैं इसे वाई एक्सेस में स्केल करता हूँ। अभी शेडिंग मेनू में से वायर फ्रेम ऑन शेडेड को ऑन करता हूँ। अब इसे वाई डायरेक्शन में ट्रांसलेट करते हुए rotate कर लेता हूँ। अभी हमारा कोन डायगोनली पॉइंट कर रहा है और हमारे एक्सेस वर्ड में होने के कारण वाई एक्सेस अभी भी ऊपर की तरफ पॉइंट करते हुए दिखाई दे रहा है। ये वर्ड एक्सेस हमारे 3D workspace के सेंटर को रिप्रेजेंट करता है। हम इन एक्सेस को ऑब्जेक्ट में बदल सकते हैं। ऐसे करने से एक्सेस ऑब्जेक्ट के अनुसार बदल जाएंगे, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट एक्सेस हमारे ऑब्जेक्ट के दिशा को निर्धारित करता है। ठीक है, तो अब वर्ड की सेटिंग हम ऑब्जेक्ट मोड में चेंज करते हैं। इसके लिए Move Tool पे डबल क्लिक करें, इससे इसकी प्रॉपर्टी शो होने लगेगी। अब यहाँ इस मूव सेटिंग में हम एक्सेस चेंज कर सकते हैं। जैसे ऑब्जेक्ट पे क्लिक करने से एक्सेस डायगोनली चेंज हो गए। अब ये बिल्कुल कोन के डायरेक्शन की तरफ दिशा निर्देश दे रहे हैं। अब इसके बाकी के ट्रांसफॉर्मर्स को चेक कर देखते हैं। अभी वापस से वर्ड एक्सेस में स्विच हो देखते हैं। अब हम मॉडल्स बनाने के लिए एक्सट्रूड टूल का किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं ये जान लेंगे। सबसे पहले मार्किंग मेनूज के मदद से कोन के कंपोनेंट सिलेक्शन को एक्टिवेट करें। इसके लिए आपको ऑब्जेक्ट पे लेफ्ट क्लिक करना होगा और फिर फेस सिलेक्ट करें। यहाँ से कुछ पॉलीगॉन फेसेस को सिलेक्ट कर हम एडिट मेश मेनू में से एक्सट्रूड बटन पे क्लिक करते हैं। ऐसे करते ही सिलेक्टेड फेसेस पे एक्सट्रूड मैनिपुलेटर दिखाई देंगे। इस मैनिपुलेटर के ब्लू एरो को ड्रैग करते हुए इस सिलेक्टेड मेश सेक्शन को हम बाहर की तरफ एक्सट्रूड कर लेंगे। एक्सट्रूड फेस को डीसिलेक्ट करने से मैनिपुलेटर डिसअपियर हो जाएंगे। हम चैनल बॉक्स के मदद से इस एक्सट्रूड हुए प्रॉपर्टी को एक्सेस कर सकते हैं। इसके लिए आपको चैनल बॉक्स के इनपुट में से पॉली एक्सट्रूड फेस वन पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे काफी सारी सेटिंग्स है जिनका हमें उपयोग हो सकता है। जैसे मैं यहाँ पे डिविजन्स बढ़ा रहा हूँ, इसका लोकल ट्रांसलेशन जी मॉडिफाई कर रहा हूँ, वगैरह वगैरह। इसी के साथ हम इस ऑब्जेक्ट पे जितने भी अल्टरेशंस करते हैं उतने ही इनपुट नोड्स Attribute Editor में अपने आप क्रिएट होते हैं और इस तरीके से ऑब्जेक्ट की हिस्ट्री डेवलप होती जाती है। पॉलीगॉन मॉडलिंग होने बाद हमें इस हिस्ट्री को डिलीट कर देना चाहिए, अन्यथा हमारी फाइल साइज अवास्तव बढ़ती जाएगी और इसमें माया क्रैश होने की संभावना होती है। ऑब्जेक्ट की हिस्ट्री डिलीट करने के लिए मेन मेनू में से एडिट पे क्लिक करें अब डिलीट बाय टाइप में से हिस्ट्री को सिलेक्ट करें। इससे इनपुट में से सारी हिस्ट्री डिलीट हो जाएगी। हमारे फाइल को नीट और ऑप्टिमाइज रखने का ये एक रामबाण उपाय है। अब इस ऑब्जेक्ट की कोई भी इनपुट इंफॉर्मेशन नहीं है। ये बात बिल्कुल सही है कि मॉडलिंग करते वक्त हम इनपुट में से पॉलीफेस एक्सट्रूड का जम के इस्तेमाल करेंगे, परंतु माया के पास उसके भी अल्टरनेटिव ऑप्शंस है। जैसे Move Tool पे डबल क्लिक कर उसकी प्रॉपर्टी ओपन करें और मूव सेटिंग में एक्सेस ओरिएंटेशन में से नॉर्मल सिलेक्ट करें। नॉर्मल्स हमेशा सरफेस से परपेंडिकुलर बाहर निकल आते हैं, जैसे यहाँ पे ये एक्सट्रूड पॉलीगॉन नजर आ रहा है। अब ऑब्जेक्ट पे लेफ्ट क्लिक कर मार्किंग मेनू में से वर्टेक्स मोड सिलेक्ट करें और यहाँ पे किसी भी एक वर्टेक्स को सिलेक्ट करें। अब यहाँ पे जो ब्लू कलर का एक्सेस दिखाई दे रहा है, जो वर्टेक्स से बिल्कुल परपेंडिकुलर बाहर निकला हुआ है, वो नॉर्मल्स को रिप्रेजेंट करता है। बिल्कुल यही चीज आप कंपोनेंट में भी देख सकते हो। कंपोनेंट में रहते हुए आप किसी भी वर्टेक्स या पॉलीगॉन फेस को सिलेक्ट करते हो तो वह एक्स एक्सेस में नॉर्मल्स की तरह परपेंडिकुलर ही मूव होगा। अभी अदर रेफरेंस एक्सेस में भी स्विच होके देखते हैं। जब हम किसी भी पॉलीगॉन फेस या वर्टेक्स को एक्सट्रूड करते हैं तो हमें एक्सट्रूड करने के लिए जो एरो मिलती है तो वो भी नॉर्मल्स की तरह सिलेक्टेड ऑब्जेक्ट से z axis में परपेंडिकुलर निकलती है। ठीक है, तो यहाँ पे हम Transformation Options का लेक्चर खत्म करते हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम कंपोनेंट सिलेक्शन के बारे में जान लेंगे। इनके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में विस्तार से जान लेंगे, लेकिन इसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना होगा। हिंदी animation tutorial के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।